दोस्तों एक संसनाती हुई ख़वर टिक्टोक को लेकर के आ रही है और वो अमेरिका की डिगार्डिंग है अमेरिकी राश्पर्टिं डॉलान ट्रम्ट ने टिक्टोक को तीन दिन पहले एक धंकी दी थी और उन्होंने कहा था कि अगर टिक्टोक के operations और को देखने के लिए अगर कोई अमेरिकी कमपनी के साथ अगर partnership तीन दिन के अंदर नहीं होती है तो तीन दिन के बाद टिक्टोक को बैन कर दिया जाएगा और इसी के बाद टिक टॉक ने एक नई बीडिंग मतलब ऑक्षन की एनॉस्मेंट की थी और कंपनी से फॉर्म सोगर मंगवाए थे बीडिंग के लिए कि कौन सी कंपनी उसको एक्वाइर करने के लिए एक जुक है वो अपने अपने प्रपोजर्स करके आएं तो इसमें Microsoft सबसे आगे चल रही थी और उसके बाद तमाम कंपनिया थी और Oracle भी था और फाइनली दो कंपनियों के बीच वार चल रहा था Microsoft और Oracle के बीच और अंदर खाने पता नहीं क्या निवज हुआ क्या कॉमिनेशन बैठा दोनों के बीच Microsoft की बीड को कैंसि परिटर्स बगर का काम Oracle के तरफ से देखा जाएगा तो Americans के लिए ये काफी खुसी की लहर है और टिक टॉक के लिए भी टिक टॉक बच गया अमेरिका में बैंड होने से और Americans भी जो भी उसके followers थे या creator थे सारे लोगों के लिए बहुत अच्छी बात हो गई और हम Indians के इंडिया में भी बाहल हो पाए तो उमीद करते हैं की जल्दी ही टिक टॉक हम लोग के लिए इंडिया के लिए भी कोई नहीं खुछ खबरी ले करके आएगा और एकल के साथ भी बहुत उम्मीदें जुरी हुई है क्योंकि और एकल भी बहुत बड़ी कंपनी है और इंडि से सबको मुहबत है और पैसे और एकल को भी कमाने हैं टिक टोक को भी कमाने हैं तो ये थे एक छोटी सी अपडेट हमारे तरब से टिक टोक को लेकर के अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देंगे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे औ और आपके काम के लिए है मिलते हैं आने वाले नए वीडियो में नमस्कार